नमस्कार दोस्तों, कमेंट बॉक्स में हमें कई तरह के कमेंट्स आ रहे हैं और लोग लगातार हमसे ये पूछ रहे थे कि मसाला बनाने के बिजनस के बारे में आप हमें बताइए तो आज का ये वीडियो उनी लोगों के लिए है जो मसाले का बिजनस शुरू करना चाहते हैं क्योंकि मसाला एक ऐसी चीज है जो हर घर में इस्तेमाल होता है चाहे वो सबजी बनानी हो दाल बनानी हो तो ये वीडियो आपके लिए बहुत अप्पय होगी है इस वीडियो को तक देखिएगा क्योंगि हम इस वीडियो की जरी आपको बताएंगे कि ऐसे कौन-कौन से factor poisonous हैं जो इस business को ठफ कर सकते हैं और ऐसे कौन-कौन से factor जो इस business को यह तक यहनि की बहुत high level तक पहुंच जा सकते हैं इससे पहले आप हमारा चानल सब्सक्राइब कर लीजिए बेल आइकान का बटन दबा दीजिए तमाम अफडेट्स के लिए और साथ ही साथ वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर कीजिए का कमेंट बॉक्स को लिकीगा कि और कैसे वीडियो आपको पसंद आ रहे हैं बि में इस्तेमाल होता है और इसके पूरी प्रक्रिया होती है हाला कि हम घर में अगर थोड़ा सा मसाला बनाना है तो हम कुछ मसाले लेकर जैसे दाल चीनी लॉंग इलाइची बड़ी इलाइची इन सब को लेकर पीस देते हैं अलगलग प्रपोर्शन में और मसाला तयार हो ज घर के मसाले बनाने के लिए रौ मटीरियल इस विपार के लिए रौ मटीरियल के रूप में केवल वही कच्छे मसाले लगते हैं जिसकी सहायता से आप विपार करना चाहते हैं आम तोर पर इस विपार के लिए आवशक रौ मटीरियल हल्दी काले मर्च सूखी मिर्ची जीर धनिया आदी है घर के मसाले बनाने के लिए मुश्य नवी इस उड्यों के लिए कुछ विशेश मशीनों के आवशक्ता होती है जिसके सहायता से अपने मसाले की क्वालिटी मेंटेन की जा सकती है क्लीनर इस मशीन की सायता से मसाले के रौ मेटीरियल से कंकर पत्थर साफ किये जाते हैं ड्रायर ड्रायर का प्रयोग करके मसाले को सुखाया जाता है ग्राइंडिंग इस मशीन की सायता से कम मेहनत में मसाला पीसा जाता है Power Braider, ये मशीन बारीक पाउडर को नीचे और मसाले के मूटे पाउडर को ऊपर करने में कारे करती है Back Sealing Machine, इस मशीन की सायता से मसाले की टाकिंग की जाती है गर के मसाले बनाने के लिए मशीनरी की केमत इस पूरे मशीन की सेट अप के लिए लगभग चार लाख रूपए तक निलागत आती है कहां से खरीदें आप होल सेल या फिर ऑनलाइन माध्यम से मसाले और मशीन नीचे दिये गए लिंक पर जाकर खरीद सकते हैं घर के मसाले के विपार का पंजीकरन ये विपार एक खादी विपार है अता इसके लिए आवश्यक पंजीकरन कराना अवश्यक है आपको सबसे पहले अपना फर्म उद्योग आधार अत्वा MSME के अंतरगत कराना होगा इसके बार आपको सरकार के खादी विभाग से FSSAI लाइसेंस प्राप्ट करने की आवश्यक्ता होती है इस लाइसेंस से आपकी मसाले पर शुद्धता संबंदि सवाल नहीं उठेंगे यदि आप विपार बड़े प्रमाने पर करना चाहते हैं तो आपको अपने फर्म का प बनाने की आवश्यक्ता होती है तो हमें पूरे यकीन है कि अगर आप इस तरह के बिजनस की इच्छा रखते थे तो अब आपके पूरे डॉक्स क्लेयर होगे होंगे लेकिन फिर भी अगर आपका कोई भी सवाल है कोई भी ट्वैरी है कोई भी शंका है तो आप हमें कमेंट बॉक्स पे जरूर लिखें हम आपकी मदद करने के लिए हमेशा तहीं आ रहते हैं ओकी क्रेडिट बिजनस ओके है